ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत है Aarogya में। तो आइए वैद्य जी देखते हैं अब कौन से आपके पेशेंट हैं हमारे साथ जिन्होंने हमारे साथ शेयर किए अपने एक्सपीरियंसेस।
जी।
मेरा नाम मीनू है, मैं ऋषिकेश की रहने वाली हूँ। तीन साल पहले मेरी डिलीवरी हुई थी, उसके बाद मेरा वेट बढ़ना शुरू हुआ। फिर मैं अपने हस्बैंड को लेकर वैद्य जी के पास गई। उनकी, उनके पास से दवाई लेने के बाद मेरे पंद्रह दिन में वेट घटना शुरू हो गया और मुझको बीपी की तीन साल से दिक्कत थी, बीपी भी मेरा कम होना शुरू हो गया।
ऋषिकेश से मीनू जी, जिनको डिलीवरी के बाद जिनका वेट काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया था, तो ऐसा नॉर्मली देखा जाता है कि होता है, तो आपने इनको क्या Treatment दिया?
ऋचा जी, पहले समय में डिलीवरी के बाद औरत की फिगर में बहुत अंतर नहीं आता था, और जब से ये नर्सिंग होम का चक्कर हुआ, सही भी है अच्छा भी है, इसमें कोई बुराई नहीं, लेकिन खान पान बिल्कुल हमारा चेंज हो गया। जब पहले डिलीवरी होती थी, लोग 40 दिन तक अपने घर में मसूर की दाल और मूंग की दाल के सिवा कुछ नहीं खिलाते थे। शुरू के 10 दिन दशमूल का अर्क पिलाते थे और उसके बाद दशमूलारिष्ट पिलाते थे। दशमूल दशमूल के अंदर 10 बहुमूल्य जड़ी बूटी हैं, जिनमें छोटी कटैली, बड़ी कटैली, बेल, पाडल, गंभारी, पृष्ठपर्णी, शालपर्णी, अरणी, और इनके संयोग से जो दवा बनती थी दशमूलारिष्ट, इससे हर महिला की अच्छे रूप से सफाई हो जाती थी और दूध बहुत अच्छा बनता था। प्रसूत अवस्था के लिए दशमूल से अच्छी Ayurveda में कोई दवाई नहीं है। अब सब नर्सिंग होम में हो रहे हैं, खान पीन का कोई किसी को मालूम ही नहीं, जिसके कारण ये विकृतियां देखी जाती हैं। इनको मैंने अपनी Ayurveda में जो अपनी फार्मेसी द्वारा निर्मित कुछ दवाई हैं, जैसे कि लोह रसायन, मेदनाशक गोधनवटी और साथ में दशमूल घनवटी। जब जब हमारे शरीर के अंदर मेद बढ़ता है तब तब दुर्बलता तन की बढ़े, छींक भी आती प्राय, मेदो रोग के सदा आलस्य बढ़ जाए, मेदो में से वात का निश्चित पथ अवरुद्ध, वात कोष्ठ में घूमती कोष्ठ रहे ना शुद्ध। जब हमारे शरीर के अंदर मेद बढ़ता है तब आलस्य भी बढ़ता है और हमारे शरीर की चेन रस, रक्त, मांस, मेद मेद पे आकर के चेन रुक जाती है, जिसके कारण आगे की जो चेन है अस्थि, मज्जा, शुक्र, यह कमजोर पड़ने लगता है। शरीर में टूटन, दर्द बहुत रहने लगता है। उसके लिए लौह रसायन, अपनी जो भैषज्य रत्नावली की लौह रसायन है, और दूसरा मेदनाशक गोधन वटी। मैंने इनको मेदनाशक गोधन वटी बहुत ही अच्छी दवा लीवर और आंतों के फंक्शन को एक्टिवेट करने के लिए, बॉडी की चर्बी घटाने के लिए, कोलेस्ट्रॉल ट्राइग्लिसराइड बढ़ रहे हों या बॉडी के अंदर ट्यूमर सेल्स डेवलप हो रहे हों, उसको रिमूव करने के लिए यह दवा बहुत अच्छी है। दशमूल घन, लौह रसायन और मेदनाशक, इन तीनों की दो दो गोली दो बार प्रयोग कराई। साथ में हम एक चाय बनाते हैं स्लिमिंग टी, जिसके अंदर त्रिफला, मेथी, कोकम, मुलहटी, गुड़मार, पत्थरचूर, आज्ञा घास और सनाए, इसके द्वारा ये निर्मित है। और नियमित रूप से यदि कोई व्यक्ति दो चम्मच प्रतिदिन एक गिलास पानी में उबालकर छानकर प्रतिदिन सेवन करता रहे तो उसकी चर्बी, उसका वजन एक महीने में चार से पाँच किलो तक कम हो जाता है। लेकिन साथ में मीठा, मिठाइयाँ, आलू, चावल और तले पदार्थ, इसका पूर्ण रूप से परहेज करना चाहिए। और स्लिमिंग टी के लिए तो कहा भी है, नींबू रस और शहद में स्लिमिंग टी मिल जाए, जो सदैव पीता रहे तन पतला हो जाए। बहुत से लोग प्रातःकाल गुनगुने पानी में नींबू और शहद मिला करके सेवन करते हैं। यदि वो स्लिमिंग टी के साथ में और सेवन करें तो उनको शरीर में कभी चर्बी नहीं जमती। मैंने भी इनको ये प्रयोग में दी, धीरे धीरे इनका शरीर का वजन घटा और ये अपनी पुरानी अवस्था में आई और भगवान के आशीर्वाद से अब ये बिल्कुल प्रसन्न और स्वस्थ है।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ शेयर करने के लिए। इसी के साथ हमारे कॉलर हमारे साथ जुड़ चुके हैं, आइए उनसे बात करते हैं।
जी।
हेलो।
हेलो।
जी, कौन बोल रहे हैं?
जी, मैं हरिप्रकाश शर्मा त्रिवेंद्रम केरला से बोल रहा हूँ।
बहुत बहुत स्वागत है आपका। वैद्य जी से क्या पूछना चाहते हैं आप?
जी, मेरी वाइफ शकुंतला जो 63 इयर्स की हैं, उनके लोअर बैक में बहुत पेन है और जब हम डॉक्टर के पास गए तो उन्होंने बताया लंबर डिस्क डिसीज।
जी। जी।
और ये पेन उन्हें करीब छह महीने से है और वो न उठ पाती हैं ठीक से, न बैठ पाती हैं। एलोपैथिक इलाज करने से कोई भी फायदा नहीं हुआ। हमने सारथी टीवी पर प्रोग्राम देखा, उसके बाद में देखने के बाद हमें थोड़ा ये लग रहा है कि कुछ आ, उनके लिए अगर कुछ प्रोग्राम यानी कोई बात बताई जाएगी तो हमें फायदा होगा।
जी। जी बिल्कुल होगा।
भगवान, उनकी उम्र कितनी है?
63।
सिक्सटी थ्री है जी।
अच्छा, उनको बीपी या शुगर तो नहीं है?
साहब।
अच्छा, उनका वजन भारी तो नहीं है?
हाँ, वजन तो भारी है, सेवेंटी टू के जी है।
ठीक, और पैरों में सूजन या पैरों में दर्द या कीड़ी सी काटना?
पैरों में दर्द है, सूजन तो नहीं है।
ठीक है भगवान, बहुत अच्छा होगा कि आप इनको रामफल वटी, शिलाजीत वटी और दशमूल घन, इन तीनों की दो दो गोली रासना सप्तक क्वाथ के साथ सेवन कराएं, इनको निश्चित रूप से लाभ मिलेगा। दूसरा, हम एक चूर्ण बनाते हैं गृहस्थीवात चूर्ण, जो कि मुख्यतः सियाटिका के लिए या लंबर स्पाइन में, लोअर लंबर स्पाइन में दिक्कत आ रही हो उसमें बहुत अच्छा कार्य करता है। आप इसकी एक एक चम्मच दिन में दो बार प्रतिदिन सेवन कराएं दूध के साथ, आपको निश्चित रूप से लाभ दिखाई देगा। और आप महानारायण तेल की हल्के हाथ से इनको कमर में मालिश करवाएं और मालिश के पश्चात थोड़ा सा सिकाई करा दें, गर्म पानी की बोतल से या किसी भी तरीके से सिकाई कराएं, निश्चित रूप से लाभ मिलेगा। इसके कुछ कारण हैं। कभी-कभी हमारा गद्दा बहुत सॉफ्ट होता है या बहुत हम इजी चेयर पे बैठते हैं या बहुत झुककर काम करते हैं या कभी कोई चोट लग जाए या हमारा गद्दा पुराना पड़ जाए या बहुत सॉफ्ट गद्दा हो, इन चीज़ों से आप बचाना, झटकों से बचाना। बहुत से लोग ड्राइविंग बहुत करते हैं, अक्सर ये शिकायत उनको बहुत मिलती है क्योंकि हमारे देश में सड़कों में गड्ढे बहुत हैं और कभी-कभी या स्पीड ब्रेकर पर या गड्ढों के ऊपर तेज़ी से बाइक या स्कूटर या मोटरसाइकिल चली जाए तब भी ये दिक्कत आ जाती है। इन चीज़ों से आप बचाएं, मैं उम्मीद करता हूँ निश्चित रूप से लाभ मिलेगा। फिर भी यदि दिक्कत है, आप इनकी रिपोर्ट्स, लंबर स्पाइन का एक्सरे होगा, आप मेरे को भेजें, उसकी रिपोर्ट मैं देख करके तब आपको बता देता हूँ।
जी बहुत बहुत शुक्रिया वैद्य जी। तो दर्शकों, आप भी हमें इन नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं जो लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं। आपका कोई भी सवाल है तो आप इन नंबर्स पे कॉल करके डायरेक्ट वैद्य जी से बातचीत कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर अपना सवाल ईमेल के ज़रिए भी भेज सकते हैं। कोई भी एपिसोड अगर आपने मिस कर दिया है तो You Tube पर हमारे सारे एपिसोड्स अवेलेबल हैं, आप वहाँ चेक कर सकते हैं। और इसी के साथ वैद्य जी, बहुत सारी ऐसी बीमारियाँ होती हैं जो जेनेटिक होती हैं, काफ़ी जनरेशन से चली आ रही होती हैं, तो क्या Ayurveda के पास उनका कोई इलाज है कि आने वाली जनरेशन को उन बीमारियों से बचाया जा सके?
डिपेंड ऋचा जी करता है कि बीमारी क्या है। बहुत से लोग, जैसे किसी को जेनेटिक है, मधुमेह, शुगर है, तो ये सोचते हैं कि शुगर तो उनको भी हो ही जाएगी, इसलिए वो खान पीन पर ध्यान नहीं देते। कुछ थ्योरी ये है, यदि वो मीठा ज़्यादा खाएंगे तो शुगर होगी, जबकि ऐसा नहीं है। जेनेटिक बीमारियों से हम काफ़ी हद तक अपने आप को बचा सकते हैं। उसके लिए जो बीमारी है उसके कारण से बचें। जैसे मधुमेह है, किसी को बहुत माँ बाप को शुगर है तो बच्चा बहुत एक्सरसाइज करे, फिजिकल वर्क करे, घूमे, मीठा मिठाइयाँ आलू चावल का परहेज रखे और जंक फूड इससे बहुत ज़्यादा बचे। मधुमेह के दो मुख्य प्रमुख कारण जो आज के समय में है, एक फैटी लीवर होना, फैटी लीवर ना हो इसके लिए पेन किलर्स, एंटीबायोटिक या तले पदार्थ, इससे बहुत ज़्यादा बचें। दूसरा, बॉडी में कभी चर्बी, अगर चर्बी बढ़ेगी, जितना शरीर मोटा होगा शुगर बढ़ने के चांस उतने ही ज़्यादा बनते हैं। तो उसको कोशिश करनी चाहिए कि वह अपने शरीर को फिट रखे, नियमित रूप से एक्सरसाइज करे और खान पीन का विशेष ध्यान रखे, तो हम काफ़ी हद तक बीमारियों से बच सकते हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया वैद्य जी। इसी के साथ जाने का समय हो गया है, तो जाते जाते आपका दोहा हो जाए।
जी। भोजन करे धरती पर, आलती पालथी मार, चबा चबा कर खाइए, वैद न झांके द्वार। बड़े दुख की बात है, अब हम सब स्टैंडिंग या कुर्सी पे बैठ के खाते हैं। पहले हम लोग नीचे बैठकर आलती पालती मारकर भोजन करते थे, पचता भी था और उससे किसी का पेट बाहर नहीं निकलता था। यदि हम इन प्रक्रियाओं को अपनाएं तो हम काफ़ी बीमारियों से बच सकते हैं।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया वैद्य जी, आप हमारे स्टूडियो में आए और हमारे साथ इतनी अच्छी जानकारी शेयर की।
धन्यवाद।
Thank you so much.
जी।
तो दर्शकों, जाने का समय हो गया है। जाते जाते बस इतना कहना चाहूँगी कि वैद्य के जितने भी दोहे हैं वो आपके स्वास्थ्य से जुड़े हुए हैं, तो उन्हें गौर से सुना कीजिए और आजमाओगे तो और भी अच्छा होगा। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिएगा। नमस्कार।
नमस्कार।